हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Neha, welcome to doorsteplearning। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं land breeze and sea breeze, यानी स्थल समीर और सागर समीर। तो जो हमारे ये land breeze and sea breeze होता है, इसे हम पीरियोडिक विंड या फिर सेकेंडरी जो विंड होता है वो भी कहते हैं। तो लिख देते हैं हम इसे, इसे हम क्या कहते हैं, सेकेंडरी विंड भी कहते हैं। अब इसका मतलब क्या है यहाँ पर कि जो पीरियोडिक विंड होती है ना, ये हमारी एक फिक्स टाइम पे डे और नाइट में पीरियोडिक विंड जो है चलती है, ठीक है। अब इस पूरे कॉन्सेप्ट को समझने के लिए आपको ये मालूम होना बहुत ही ज़रूरी है कि एयर प्रेशर क्या होता है और किस तरह से जो हमारी विंड है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलती है। तो एयर प्रेशर क्या होता है, ये वेट ऑफ एयर मॉलिक्यूल्स होता है pressing down on the earth, यानी जो हवा के जो कण हैं उनका जो भार है जो अर्थ सरफेस पे पड़ता है उसे क्या कहते हैं, हम एयर प्रेशर कहते हैं, ठीक है। आई होप आप क्लियरली समझ गए हों। वेट ऑफ एयर मॉलिक्यूल्स है ऑन द अर्थ सरफेस, ठीक है। अब जो हाईएस्ट जो हमारा एयर प्रेशर होता है वो कहाँ पे लगता है, हमारे सी लेवल पे लगता है। इसका मतलब क्या है कि जो एयर के जो मॉलिक्यूल होते हैं वो सबसे ज़्यादा डेंसिटी होती है ऑन द सी लेवल, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं density of the air molecules is the greatest. अब जो एवरेज जो सी लेवल पे आपका एयर प्रेशर है वो कितना होता है, वो आपका 1013.25 मिलीबार होता है। अब इसे आप इस तरह से याद रख सकते हैं कि 10 13 25 मेरा, मेरा क्या हो जाएगा मिलीबार, 10 13 25 मेरा मिलीबार, ठीक है। अब ये आपने इतना समझ लिया। अब हम देखते हैं किस तरह से जो हमारी विंड है वो मूव करती है, यानी एयर जो है मूव करती है। तो इसको समझने के लिए जो देखिए कि हमारी जो एयर है जब गर्म होगी तो क्या होती है, हल्की होती है। जो गर्म हवा होती है हल्की होती है, यानी जब आपका हाई टेम्परेचर होगा तो आपका लो प्रेशर बनेगा, ठीक है। यानी जो आपकी हवा है क्या होगी, एक्सपेंड होगी, उनके मॉलिक्यूल जो होंगे वो दूर दूर हो जाएंगे, तो क्या होगा, लो प्रेशर क्रिएट होगा। अब जब लो प्रेशर क्रिएट होगा तो क्या होगा, एयर क्या करेगी, ऊपर की ओर उठने की कोशिश करेगी, और ये जब ऊपर की ओर जब एयर राइज करेगी तो एक जब स्टेज पे ऊपर की ओर जाके क्या होगी, एयर ठंडी हो जाएगी। अब जब ठंडी हो गई, दोबारा से इसमें जो है एयर जो है डाइवर्जन करेगी और उस स्टेज पे जाने की कोशिश करेगी जब इसे दोबारा से सिंक होना होगा, यानी दोबारा ये सिंक होने की कोशिश करेगी और नीचे की ओर सिंक करेगी। जब आपकी हवा जब ठंडी हो जाएगी तो वो भारी होगी, ठीक है। ठंडी हवा यानी लो टेम्परेचर और एयर प्रेशर हाई हो जाएगा, ठीक है, और नीचे की ओर सिंक करेगी। अब ये क्या होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा हाई प्रेशर है। अब नीचे ज-, जो आपका ग्राउंड सरफेस होगा उसमें क्या होगा, यहाँ पे हाई प्रेशर है, यहाँ पे लो प्रेशर है। अब विंड किस तरह से चलेगी, आपकी एयर वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर जो है आपकी एयर चलेगी। आई होप आप क्लियरली आप समझ गए हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं हमारा लैंड और sea breeze क्या होता है। और देखिए जो लैंड और sea breeze है, जो हमारा टेम्परेचर में जो डिफरेंस क्रिएट होता है लैंड और सी में, उसके वजह से जो है LAND AND SEA BREEZE जो है चलते हैं। और इसमें देखिए हमने अभी देखा था कि जो हमारी किस तरह से जो है ये हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर विंड मूव करती है और किस तरह से जो पूरी कंप्लीट है एक साइकिल बनती है। ठीक है, अब इसमें देखिए इसको समझने से पहले आपको ये मालूम होना ज़रूरी है कि जो हमारा सी होता है वो देर से ही जो है गर्म होता है और देर से ही ठंडा होता है, लेकिन जो हमारा लैंड होता है, स्थल होता है, वो जल्दी ही गर्म हो जाता है और जल्दी ही ठंडा हो जाता है। वो क्यों? जो हमारा लैंड और सी है, इनके जो हीट होने का जो मेथड है, यानी इनके जो गर्म होने का जो तरीका होता है ना, वो दोनों ही अलग होता है। जो लैंड होता है वो हमारे कंडक्शन के थ्रू जो है गर्म होता है, लेकिन जो सी होता है वो यानी जो हमारा वाटर होता है उसके जो हीट होने का मेथड क्या होता है, कन्वेक्शन होता है। और ये जो दोनों ही मेथड है हमने प्रीवियस जो वीडियो थी हमारी हीट बजट वाली उसमें समझा था। ठीक है, तो इन दोनों के जो हीटिंग होने का जो मेथड है वो डिफरेंस होता है। इसी के साथ जो हम देखेंगे जो हमारा वाटर होता है ना, या फिर सी कहें, ये क्या करेगा, जो सन की रेस है उसको ज़्यादा रिफ्लेक्ट करता है और इसके जो पानी है उसके नीचे के स्तर तक गर्म होने के लिए इसे ज़्यादा समय भी लगेगा as compare to the land. और जो हमारा लैंड होता है वो क्या करेगा, जो सन की रेस है उसको ज़्यादा जल्दी से क्या करता है, अब्जॉर्ब कर लेगा। ठीक है, इसलिए जो हमारे ये दोनों में देखेंगे कि जो सी है वो जल्दी ही, सॉरी, देर से गर्म होता है और देर से ही ठंडा होता है, याद रखिएगा। अब इसमें देखेंगे जब हमारा ये जो कंडीशन है sea breeze की समर में होती है डे के अंदर यानी दिन में, वो कैसे, जब हम देखते हैं कि हमारा जो सी है ये देर से गर्म होगा तो क्या होगा, जब ये देर से गर्म होगा लेकिन जो हमारा लैंड है वो जल्दी ही गर्म हो गया है, तो यहाँ पे क्या बन गया, हाई प्रेशर, और यहाँ पे बन गया लो प्रेशर। अब विंड किस तरह से चलेगी, हमारी हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलेगी। और अपर एयर में हम देखेंगे इसके अपोजिट कंडीशन है, याद रखिएगा। यहाँ पे क्या हो गया, ऊपर हाई प्रेशर से लो प्रेशर यानी समुद्र से जो है स्थल की ओर पवन चल रही है। यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं इसके अपोजिट कंडीशन होगी। अभी हमने समझा था साइकिल किस तरह से चल रही है। ठीक है, अब ये क्या होगा, जब ये दिन में चलेगी तो क्या होगा, ये ओशन से या फिर सी से जो है मॉइस्चर को कलेक्ट करके लेके जाएगी अपने साथ। जो हमारा कोस्टल एरिया होगा उसमें जो नियर में जो लैंड है वहाँ का जो टेम्परेचर है उसको ये क्या करेगी, कम कर देगी, यानी गर्मियों में जो अधिकतम तापमान होगा उससे जो है राहत मिल जाएगी। क्यों? क्योंकि हमारी जो पवन किस तरह से चल रही है, समुद्र से स्थल की ओर चल रही है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चल रही है, और अपने साथ जो ये मॉइस्चर कलेक्ट करके लेके जाएगी, इससे क्या होगा, जो कोस्टल एरिया होंगे वहाँ पे क्या होगा, रेनफॉल भी होगी।
ठीक है। और ये जो आपकी कंडीशन है ना LAND AND SEA BREEZE की, ये कहाँ तक रहती है, कम से कम 40 से 50 किलोमीटर की जो डिस्टेंस होता है लैंड में, वहाँ तक ये जो है LAND AND SEA BREEZE आपके चलते हैं। लेकिन जो आपके, अ, गर्म प्रदेश होते हैं या फिर कहें वार्म जो रीजन होते हैं, वहाँ पे क्या होता है, ये टेम्परेचर का जो डिफरेंस है वो ज़्यादा होता है, इसलिए जो है ये जो 100 किलोमीटर की डिस्टेंस तक भी आपके LAND AND SEA BREEZE जो है पाया जाता है। और इसके लिए जो फेवरेबल कंडीशन है आपकी, जो आपका, अ, कोल्ड करंट जिस ओशन के अंदर चलता है, कोस्टल एरिया में जहाँ पे आपके कोल्ड करंट चलता है और ट्रॉपिकल रीजन होगा, तो क्या होगा, आपका जो प्रेशर ग्रेडियंट है ना वो ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए उसके लिए भी ये अनुकूल जो कंडीशन है, फेवरेबल जो कंडीशन है, उनको पैदा करता है। तो वहाँ पे भी जो है सबसे ज़्यादा आपके LAND AND SEA BREEZE चलेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमने देखा किस तरह से हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर विंड चल रही है दिन में। और ये जो कंडीशन है कब स्टार्ट होती है, दिन में आपके 10 बजे के करीब जब है आपके अधिकतम आप देखेंगे सनरेज स्टार्ट हो जाती है और तापमान जो है अधिकतम होने लगता है। तो क्या होगा, टेम्परेचर का डिफरेंस जो है वो ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए जो 10 बजे के बाद जो है आपका sea breeze जो है अपनी पिक पे होने लगता है। लेकिन 8 बजे शाम के जब होता है होता है क्या हो जाएगा, आपका sea breeze जो है ख़त्म हो जाएगा शाम तक। और इसके अपोजिट जब आपकी नाइट जब स्टार्ट हो जाएगी 8 बजे के बाद के करीब, तो है आपका land breeze चलने लगेगा। अब हमने देखा था कि हमारा जो सी है वो देर से ही गर्म होता है और देर से ही ठंडा होता है। अब क्या होगा, ये ठंडा होने में भी टाइम लगाएगा ना, गर्म तो हो गया है धीरे धीरे, लेकिन अब ठंडा होने में टाइम लगाएगा। तो ठंडा होने में टाइम लगाएगा, लेकिन जो हमारा लैंड है उनने क्या करा है, जल्दी से रिफ्लेक्ट भी कर दिया है जो गर्म हुआ था, तो ये जल्दी ही क्या होगा, ठंडा भी हो जाएगा लैंड आपका। तो किस तरह से विंड चलने लगेगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलने लगेगी लैंड में इन नाइट। ठीक है, याद रखिएगा रात के समय में उल्टा होगा। जब आपकी देखिए विंड किस तरह से चल रही है, लैंड से सी की ओर चल रही है, तो उसे हम क्या कह रहे हैं, land breeze. और sea breeze कब कहते हैं, जब आपके सी से लैंड की ओर जब विंड चलती है उसे हम sea breeze कहेंगे। देखिए नाम भी आपको क्लियरली समझ में आ सकता है, जो सी से विंड चल रही है उसे sea breeze कहेंगे और जो लैंड से चलेगी उसे हम land breeze कहेंगे। और इसमें देख सकते हैं, ठीक है, ये हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलेगी तो क्या होगा, अब लैंड पे तो कोई नमी नहीं है, तो ये क्या होगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर जो विंड चल रही है ये आपकी ड्राई होगी। यहाँ पे इनमें जो है मॉइस्चर होगा, क्योंकि जो ये विंड है किस तरह से चल रही है, सी से चल रही है, तो अपने साथ मॉइस्चर को भी कलेक्ट करके लेके जाएगी।
ठीक है। तो ये इस वाली जो विंड है उसमें नमी होगी, मॉइस्चर होगा, लेकिन जो विंड लैंड से सी की ओर चलेगी उसमें क्या होगा, ड्राई होगी। याद रहेगा। Land breeze and sea breeze को हमने अच्छे से पढ़ लिया है। अब हम पढ़ते हैं valley breeze and mountain breeze. देखिए इसमें हमने अभी शुरुआत में जो समझा था किस तरह से आपकी जो एयर है वो मूव कर रही है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर, किस तरह से एक साइकिल को कंप्लीट कर रही है, वो आपको इस कॉन्सेप्ट को समझने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। तो उसी कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखते हुए इसे समझिएगा। देखिए वैली ब्रीज में क्या होगा, दिन के समय जो आपकी माउंटेन की जो स्लोप होगी वो क्या करेंगी, जो है हाईएस्ट इंसुलेशन को रिसीव करेंगी वैली के कंपैरिजन में, ठीक है। अब जब ये हाईएस्ट जब इंसुलेशन को रिसीव करेंगी, इंसुलेशन को रिसीव करेगी यहाँ से आपकी जो ये स्लोप है, तो क्या होगा, यहाँ पे आपके लो प्रेशर क्रिएट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं। और जो आपकी वैली है इसमें आपके इंसुलेशन जो है कम रिसीव होगा, इसलिए यहाँ पे जो है टेम्परेचर कम होगा और हाई प्रेशर क्रिएट होगा। अब आपकी विंड किस तरह से मूव करेगी, मान लीजिए यहाँ पे आपका लो प्रेशर बन गया है। अब लो प्रेशर बन गया है यानी टेम्परेचर ज़्यादा है, टेम्परेचर ज़्यादा है तो एयर क्या करेगी, ऊपर की ओर मूव करेगी और फिर क्या करेगी, जब एक टेम्परेचर पे आने के बाद ठंडी हो जाएगी तो नीचे की ओर सिंक करेगी, ठीक है ना। जब ये यहाँ से एयर ऊपर की ओर चली जाएगी, गैप बन गया, तो क्या होगा, यहाँ से जो है आपकी कोल्ड एयर चलेगी ऊपर की ओर, ठीक है। और किस तरह से चल रही है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर। वैली ब्रिज में किस तरह से चलती है आपकी पवन जो है, यानी विंड आपकी वैली से माउंटेन की ओर चलती है, ठीक है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर। और फिर जब यहाँ से पे दोबारा यहाँ पे पहुंच जाएगी आपकी, तो ये भी गर्म हो जाएगी और ऐसे ही एक साइकिल बन जाएगी। समझ गए, एक साइकिल का क्रिएट हो गई यहाँ पे देख सकते हैं। इसी को क्या कहेंगे हम, वैली ब्रिज कहते हैं, जब आपकी जो विंड है वैली से माउंटेन की ओर चलती है। अब देखते हैं हम माउंटेन ब्रिज। अब माउंटेन ब्रिज में इसके अपोजिट जो है कंडीशन होती है रात के समय, और इसके लिए जो है आपका जो स्काई है वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए ताकि आपका जो टेरेस्ट्रियल रेडिएशन है वो हो सके, यानी पार्थिव विकिरण। जब आपका स्काई जो है साफ होगा यानी बादल नहीं होंगे, तभी तो जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो हीटिंग है उसको रिफ्लेक्ट कर पाएगा वापस एटमॉस्फेयर में, है ना, ठीक है। तो क्या होगा, जब रात हो जाएगी तो क्या होगा, ये वाला जो स्लोप है ना माउंटेन के, ये क्या करेंगे, वापस जो है रिफ्लेक्ट कर देंगे, और जो आपका माउंटेन का स्लोप है वो ज़्यादा से ज़्यादा रिफ्लेक्ट करेगा टेरेस्ट्रियल रेडिएशन को। तो क्या होगा, ये जो है फिर यहाँ पे टेम्परेचर भी ज़्यादा हो, कम हो जाएगा, ठीक है ना, टेम्परेचर कम हो जाएगा, तो क्या होगा, हाई प्रेशर बनेगा। और लेकिन जो आपके ये वैली होगी यहाँ पे लो प्रेशर क्रिएट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो टेम्परेचर है ज़्यादा है।
और फिर किस तरह से चलेगी आपकी विंड, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलेगी। और जो हम यहाँ पे जो है आपके टेम्परेचर ज़्यादा है तो क्या होगा, एयर ऊपर की ओर राइज करेगी, उठेगी और नीचे की ओर फिर दोबारा ऐसे सिंक कर जाएगी, ठीक है ना। यानी जो गैप बनेगा ना जहाँ भी एयर का, उसको एयर जो है फिल करने की कोशिश करती है, तो एक साइकिल सी बन जाएगी आपकी, देख सकते हैं इधर, ठीक है ना। फिर दोबारा ये नीचे इधर की ओर सिंक करेगी, यानी इस तरह से हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर आपकी जो है माउंटेन ब्रिज में विंड चलेगी। माउंटेन से चल रही है इसलिए इसे हम माउंटेन ब्रिज कहते हैं, ठीक है ना। माउंटेन से वैली की ओर चलने वाली हवा जो है उसे माउंटेन ब्रिज कहेंगे। और इसकी वजह से क्या होता है, आपके जो माउंटेन ब्रिज है उसके वजह से क्या होता है, घाटी में यानी आपकी वैली में क्या है, पाला पड़ जाता है, यानी फ्रोस्ट पड़ जाता है, ठीक है। पाला क्या होता है, अधिकतम ठंड पड़ जाती है, जिससे क्या होगा, आपकी जो फसलें हैं वो खराब पड़ जाएंगी, पशु होंगे पालतू उनको ठंड लग जाएगी, वहाँ पे रहने वाले लोगों को ठंड का सामना करना पड़ेगा, ठीक है, उसे हम पाला कहते हैं। I hope आप समझ गए हो क्लियरली। हाई प्रेशर से लो प्रेशर यानी माउंटेन से वैली की ओर चलने वाली विंड माउंटेन ब्रिज। रीजन क्या है कि माउंटेन जो है आपका ज़्यादा से ज़्यादा ये स्लोप है जो है माउंटेन का टेरेस्ट्रियल रेडिएशन करेगा और यहाँ पे टेम्परेचर कम हो जाएगा और हाई प्रेशर क्रिएट होगा। I hope आप इस पूरे कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ चुके हों और यहीं पे हमारी वीडियो जो है ख़त्म होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी।